लोकसभा चुनावों की तरह विधानसभा चुनावों में भी खेला, चुनाव आयोग ने रोके आंकड़े, चुनाव अधिकारी पर दबाव बनाया जा रहा है। आपको बता दें, हरियाणा में जैसे काउंटिंग चल रही है उस पर कांग्रेस जबरदस्त भड़की है। बाकायदा चुनाव आयोग को पत्र लिखा गया है और सवाल किया गया है कि आखिर काउंटिंग के दिन चल क्या रहा है। जो कांग्रेस हरियाणा में लाइव सर्वे, सर्वे, महासर्वे, महापोल और तो और एग्जिट पोल में भी जीती, वही कांग्रेस अब पिछड़ती हुई नजर आ रही है। आपको बता दें, चुनाव आयोग की भी तरफ से जो सुबह रुझान निकलकर सामने आए थे उसमें कांग्रेस को बहुमत मिलता हुआ नजर आ रहा था, लेकिन साढ़े नौ बजे के बाद से कांग्रेस लगातार पिछड़ती जा रही है और अब तो आलम यह हो चुका है कि रुझानों में भारतीय जनता पार्टी को बहुमत दिया जा रहा है। अब इसके बाद से कांग्रेस अलर्ट हो गई है। आपको बता दें, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता जयराम रमेश की तरफ से चुनाव आयोग को बाकायदा पत्र लिखा गया है। पत्र आप देख सकते हैं, ELECTIONCOMMISSION के नाम पत्र लिखा गया है और सवाल किया गया है कि आखिर काउंटिंग में साढ़े नौ बजे के बाद से चल क्या रहा है। साढ़े नौ बजे के बाद से कांग्रेस पिछड़ती है और पिछड़ते पिछड़ते इतना पिछड़ जाती है कि वो बहुमत से दूर हो जाती है और भारतीय जनता पार्टी को रुझानों में बहुमत दिखाई देने लगता है। इसी पत्र को ट्वीट करते हुए जयराम रमेश ने लिखा भी है कि हरियाणा विधानसभा चुनावों के रुझानों को अपडेट करने में असामान्य अस्वीकार्य देरी पर चुनाव आयोग को मेरा पत्र। तो पत्र लिखा गया है कि जो आंकड़े निकलकर सामने आ रहे हैं उन्हें आखिर क्यों ELECTIONCOMMISSION की WEBSITE पर अपडेट नहीं किया जा रहा है। साढ़े नौ बजे तक तो लगातार अपडेट किया गया, लेकिन उसके बाद से लगातार आपको बता दें खबरें निकलकर सामने आई है। दावा यह किया जा रहा है कि वोटिंग तो 12-13 राउंड की हो चुकी है, लेकिन अपडेट अभी 4 से 5 राउंड का किया गया है।
नहीं, ज्ञापन हम पेश कर रहे हैं, अभी अगले पाँच सात मिनटों में हम पेश करेंगे, शिकायत कर रहे हैं। अब उम्मीद करते हैं कि ईसीआई हमारे सवालों का जवाब दें, क्योंकि 10, 12, 11 राउंड के नतीजे आ चुके हैं, पर जो अपडेट किया गया ईसीआई के WEBSITE पर, चैनलों पर, सिर्फ चार या पाँच राउंड के नतीजे आ रहे हैं। तो ये प्रशासन पर एक दबाव रखने का एक तरीका है। ये लोकसभा चुनाव में भी हुआ था, हम लोग गए थे, अभिषेक सिंघवी जी और मैं ईसीआई गए थे, हमने शिकायत की और तब ईसीआई ने कार्रवाई की। तो हम उम्मीद करते हैं कि ईसीआई जो एक संवैधानिक संस्था है, एक निष्पक्ष संस्था है, इस तरीके से स्थानीय प्रशासन पर दबाव नहीं डालना चाहिए।
तो सुना आपने, जयराम रमेश का कहना है कि चुनाव आयोग की तरफ से डेटा अपडेट नहीं किया जा रहा है। 4 से 5 राउंड का डेटा अपडेट किया गया है, जबकि 12 से 13 राउंड की काउंटिंग हो चुकी है। जयराम रमेश ने पत्र लिखा है, चुनाव आयोग की तरफ से अभी कोई जवाब निकलकर सामने नहीं आया है। जयराम रमेश का कहना है कि चुनाव आयोग भारतीय जनता पार्टी के प्रशासन के दबाव में आ गया है और तो और जो चुनाव आयोग के अधिकारी हैं वो कांग्रेस के प्रत्याशियों या फिर के जो कार्यकर्ता वहां पर तैनात किए गए हैं उनकी सुनने के लिए तैयार नहीं है।
इतना ही नहीं, अब तो जयराम रमेश ने मीडिया कर्मियों से भी बातचीत करना बंद कर दिया है। आप तस्वीरें देख सकते हैं, जयराम रमेश ने बाकायदा जो गोदी मीडिया वहां पर बाइट लेने के लिए पहुंचा है उसको नो बोल दिया है। जयराम रमेश का कहना है कि यहां पर साइकोलॉजिकल गेम खेला जा रहा है और इसी गेम के जरिए दबाव बनाया जा रहा है ताकि हमारे कार्यकर्ता जो वहां पर तैनात किए गए हैं वो वहां से हताश हो जाएं। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी खुलकर खेला करने की तैयारी में है। तो हरियाणा में क्या चल रहा है आप देख सकते हैं। हरियाणा जहां पर भारतीय जनता पार्टी 20 से 25 सीटों पर सिमटती हुई नजर आ रही थी और कांग्रेस को बहुमत दिया जा रहा था, 46 से 65 सीटें मिलती हुई नजर आ रही थी, वो कांग्रेस अब रुझानों में पिछड़ती हुई नजर आ रही है। फिलहाल अगर हरियाणा की बात की जाए तो मैं आपको बता दूं, एक सीट का रिजल्ट निकलकर सामने आ गया है। आप देख भी सकते हैं, इसमें लिखा है कि हरियाणा में कांग्रेस ने पहली सीट जीती, नूह से आफ्ताब अहमद छियालीस हजार नौ सौ तिरसठ वोटों से जीत चुके हैं। तो एक सीट का रिजल्ट आ चुका है, लेकिन हरियाणा में 90 विधानसभा सीटें होती हैं। अब इन 90 विधानसभा सीटों में आखिर क्या चल रहा है, आखिर क्यों राउंड की काउंटिंग होने के बावजूद उन्हें अपडेट नहीं किया जा रहा है, आखिर क्यों धीमी काउंटिंग चल रही है, इन सभी सवालों के साथ कांग्रेस अलर्ट है और चुनाव आयोग से सवाल किया जा रहा है। तो हरियाणा में जैसे रुझान आ रहे हैं, आपको क्या लगता है, क्या हरियाणा में खेला हुआ है या फिर कि खेला हो चुका है? इस सवाल के जवाब में इस पूरी खबर पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि सच्चाई दूसरों तक पहुंच सके। हमारे चैनल को लाइक करें, Subscribe करें, ज्वाइन करें। फिर मिलती हूं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।